हेलो प्रेंड्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल लर्न कंपुटर सब्चेक्ट जो मैंने ब्लॉक्चेन टेक्नोलोजी की सीरिस स्टार्ट किया है उसमें मैं बेजिक बेजिक आपको इजीली समझा दूंगा कि क्या है और स्टेप बाइ स्टेप मैं सारे वीडियो भी डालता जाओंगा जो भी मैं सीख रहा हूं तो आपको भी ये यूस्पुल हो लेकिन मेरी एक रिक्वेश्ट है अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिगा और अपने फ्रेंड के साथ सहर करना मत बुलेगा चलो सारे एडवांटेज है वो कौन-कौन से है उसमें से मैंने जो मेजर लिया है वो है हम वन बाई वन में बताऊंगा आपको अपने सुना होगा कि ट्रांसपरंसी तो उसमें ये पर ब्लॉक्षें टेक्नोलोजी है वो डेटर ट्रांसपरंसी प्रोवाइड करता है और उसका जो भी डेटा है वो easily share भी होता है means जो भी one PC to another PC डेटा ट्रांसपर होता है उसकी accurate ट्रांसपरंसी रहती है means वहाँ पे एक PC से large PC means source से destination तक जाता है जो भी PC उस वो डेटा जाता है वहाँ पे तो उसके बीच में multiple copies generate होती है तो हब कहीं से भी उसको access और verify कर सकते हो तो इसक पहले application दी greater transparency second है enhanced security enhanced security का मतलब क्या है कि suppose यहाँ पे कोई भी unauthorized person है जो black chain technology में enter नहीं हो सकता means उसमें कोई jacky नहीं कर सकता आपने क्या transaction किया और आपके कौन-कौन से record है तो इसलिए आपकी security भी बढ़ जाती है क्योंकि यह जो भी data है वो encrypted form होता है तो वो easily आपको decrypt भी नहीं कर सकते हैं थर्ड वान है improved traceability traceability means क्या है कि अगर आपने अभी सोचो कि आपने कोई parcel courier किया है तो आप easily उसको track कर सकते हो कि यह कितना कहां पर पहुचा है same thing यहां पर blockchain technology में है अगर आपने को transaction किया है तो आप easily trace भी कर सकते हो कि मेरा transaction कितना complete हुआ है अगर आपने किसी को data transfer किया तो कितना data transfer हुआ है वो भी आप easily trace कर सकते हो next है हमारा जो बहुत important है increase efficiency and speed and reduce the cost तो यह जो है वो quality और speed दोनों improve करता है efficiency means speed भी ज़्यादा होती है अभी आप देखोगे कि RTGS करते हो 3-4 दिन लगते है लेकिन if we are using blockchain technology so we can transfer that money also within one or two days means एक दो दिन का time कम हो जाता है और उसका जो भी charges से वो भी cost है वो भी less होता है तो यह जो 5 application थी वो बहुत important है यह blockchain technology जो उसको अभी market में बहुत improve हुआ है इसी बज़ा से क्योंकि यह जो time है वो बहुत काम है और इसकी जो efficiency है वो तक्रिवन 99% है so it is a very good technology for the transaction purpose or transfer money one place to another purpose so इस दियो में इता ही थाइँ thank you for watching my youtube channel learn computer subject